नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने न्यूज़ चैनल Aaryaa News पर। आपके साथ मैं हूँ पल्लवी रविंद्र सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ। जिले में मलेरिया के दो नए मरीज सामने आ चुके हैं। एक ही गांव में मलेरिया मरीजों की संख्या जो है वो अब 24 हो चुकी है। गांव में सफाई अभियान लगातार चलाया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले कि लगातार वायरल फीवर जो है, डेंगू, मलेरिया अपने पैर पसारता जा रहा है कोविड के बाद, और जिसको देखते हुए अब प्रशासन जो है, स्वास्थ्य विभाग, महकमा जो है वो सतर्क हो चला है। आपको ये भी बता दें कि गांव में सफाई अभियान चलाया जा रहा है। इसके साथ साथ दो दिन में सात बच्चों को भी भर्ती कराया गया। शहर में डेंगू का भी नया मरीज मिला है। स्वास्थ्य विभाग के रोकथाम के दावे पूरी तरीके से विफल होते हुए यहाँ पर नजर आ रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के दावे फेल हुए हैं। बड़ी खबर आपकी टेलीविजन स्क्रीन पर, डेंगू, मलेरिया, वायरल फीवर के केसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं। जिले में मलेरिया के अब दो नए मरीज सामने आए। लखनऊ से बड़ी खबर आप तक पहुंचाएंगे, राजनीति से जुड़ी हुई आ रही है। सपा जो है वो ऊंचाहार में फूलन देवी की मूर्ति लगाएगी। सपा 20 सितंबर को ऊंचाहार में मूर्ति लगाएगी। रायबरेली जिले के ऊंचाहार में इस मूर्ति का मूर्ति को लगाया जाएगा। सपा पूर्व मंत्री मनोज पांडे भी इस दौरान मौजूद रहेंगे। तो आपकी जानकारी के लिए आपको बताते चले, जातीय समीकरण साधने की सभी राजनीतिक पार्टियां कोशिश कर रही हैं, जिसको देखते हुए अब सपा जो है वो फूलन देवी की ऊंचाहार में मूर्ति लगाने जा रही है। पूर्व मंत्री सपा के पांडे जी भी वहां पर मौजूद रहेंगे। सपा ऊंचाहार में फूलन देवी की मूर्ति लगाएगी। विस्तार से खबरों की तरफ रुख करेंगे। उत्तराखंड में बीते 24 घंटे में कोरोना के संक्रमित मरीज मिले हैं 24। वहीं एक भी मरीज की मौत नहीं हुई है, जबकि 23 मरीजों को ठीक होने के बाद घर भेज दिया गया। सक्रिय मामलों की संख्या 320 पहुंच गई है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार शनिवार को आठ जिले अल्मोड़ा, चमोली, हरिद्वार, नैनीताल, पौड़ी, रुद्रप्रयाग, टिहरी और उधम सिंह नगर में एक भी संक्रमित मरीज नहीं मिला है। बागेश्वर में एक, चंपावत में छह, देहरादून में पांच, पिथौरागढ़ में चार और उत्तरकाशी में आठ संक्रमित मरीज मिले हैं। प्रदेश में अब तक कोरोना के कुल संक्रमितों की संख्या तीन लाख तिरालीस हजार दो सौ ग्यारह हो गई है। इनमें से तीन लाख उनतीस हजार चार सौ अड़तीस लोग ठीक हो चुके हैं। प्रदेश में कोरोना के चलते अब तक कुल आपको बताते चले सात हजार तीन सौ नवासी लोगों की जान चली गई। उत्तराखंड के बाद देश में कोरोना की बात करेंगे। भारत में कोरोना के नए मामलों में तीन दिनों से मामूली गिरावट दर्ज की गई। आज रविवार सुबह स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से ताजा आंकड़े जारी किए गए। मंत्रालय के अनुसार पिछले 24 घंटों में अट्ठाईस हजार पांच सौ इक्यानवे नए मामले सामने आए। इससे पहले शनिवार को तैंतीस हजार तीन सौ छिहत्तर, शुक्रवार को चौंतीस हजार नौ सौ तिहत्तर केसेस सामने आए थे। वहीं पिछले 24 घंटों में 338 कोरोना संक्रमितों की जान चली गई। और आपको बताते चले चौंतीस हजार आठ सौ अड़तालीस लोग कोरोना से ठीक भी हुए, यानी कि छह हजार पाँच सौ पंचानवे एक्टिव केसेस कम हो गए। केरल में बीते दिन कोविड के बीस हजार चार सौ सत्तासी नए मामले सामने आए, जबकि एक सौ इक्यासी और मरीजों की मौत दर्ज की गई। इसके साथ ही राज्य में कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर तिरालीस लाख पचपन हजार एक सौ इक्यानवे हो गई, जिनमें से बाईस हजार आठ सौ चौवालीस लोगों की जान चली गई। केरल में कुल जो है छब्बीस कल छब्बीस हजार एक सौ पचपन मरीज संक्रमित संक्रमित हुए थे, मुक्त हो गए थे। मिलकर अब जो है वो आंकड़ा जो है आपको बताते चले इकतालीस हजार तीन सौ पचपन पहुंच चुका है। देश में कोरोना से मृत्यु दर एक दशमलव तीन तीन फीसदी, जबकि रिकवरी रेट संतानवे दशमलव चार नौ फीसदी, एक्टिव केसेस एक दशमलव एक आठ फीसदी है। कोरोना एक्टिव केस में मामले दुनिया में भारत अब सातवें स्थान पर है। कुल संक्रमितों की संख्या के मामले में भारत दूसरे स्थान पर, जबकि अमेरिका, ब्राजील के बाद सबसे ज्यादा मौत भारत में हुई। मुंबई में गणेश उत्सव के दूसरे दिन शनिवार को झीलों और अन्य कृत्रिम जलाशयों में छब्बीस हजार से अधिक मूर्तियों का विसर्जन किया गया। पुलिस अधिकारी ने बताया है कि कहीं से किसी भी अप्रिय घटना की सूचना फिलहाल नहीं मिली। उन्होंने ये भी बताया कि शनिवार की दोपहर को गणेश प्रतिमा के विसर्जन की शुरुआत हुई। जिन प्रतिमाओं का विसर्जन किया गया उनमें दो सौ बत्तीस सार्वजनिक, अट्ठाईस हजार सात सौ चौरानवे घरों की मूर्तियां शामिल हैं। सोलह हजार पाँच सौ मूर्तियों का विसर्जन कृत्रिम झीलों में किया गया। विसर्जन की प्रक्रिया बृहन्मुंबई महानगर पालिका द्वारा महानगर पुलिस की मदद से की जा रही है। प्रदेश में कोरोना वायरस महामारी के कारण लागू पाबंदियों के बीच इस त्योहार को मनाया जा रहा है। इस बार मुंबई में पंडालों में दर्शन की अनुमति नहीं होगी। यहाँ धारा 144 लागू कर दी गई है। साथ ही जुलूस निकालने पर भी रोक रहेगी। कोरोना वायरस संक्रमण के नए मामलों में वृद्धि और महामारी की तीसरी लहर के खतरे के मद्देनजर बीएमसी ने सार्वजनिक गणपति पंडालों में दर्शन के लिए श्रद्धालुओं के प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया और नागरिकों से त्यौहार सादगी से मनाने की अपील की। बीएमसी ने कहा है कि कोविड 19 महामारी की तीसरी लहर के संभावित खतरे को देखते हुए श्रद्धालुओं को सार्वजनिक पंडालों में दर्शन करने से मना किया जाएगा। महाराष्ट्र में शनिवार को कोविड के तीन हजार पचहत्तर मामले सामने आए हैं और 35 मरीजों की मौत हो गई। महाराष्ट्र में कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर चौसठ लाख चौरानवे हजार दो सौ चौवन हो गई, जबकि मृतकों की संख्या बढ़कर एक लाख अड़तीस हजार छियानवे हो गई। इससे एक दिन पहले राज्य में संक्रमण के चार हजार एक सौ चौवन नए मामले सामने आए थे। चौवालीस मरीजों की मौत हुई थी। राज्य में उनचास हजार सात सौ छियानवे मरीजों का उपचार चल रहा है। मुंबई में संक्रमण के तीन सौ इकसठ नए मामले सामने आए हैं और चार मरीजों की मौत हो गई। वहीं पुणे शहर में एक सौ चौवालीस मामले सामने आए, लेकिन किसी भी मरीज की फिलहाल मौत नहीं हुई।
तो कोरोना से होने वाली मौत को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय और Indian Council for Medical Research ने राज्य सरकार को निर्देश जारी कर दिए। सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार केंद्र ने राज्यों को निर्देश दिया है कि अगर किसी व्यक्ति की कोरोना से मौत हो जाती है तो डेथ सर्टिफिकेट पर कोरोना से मौत लिखना जरूरी होगा। इसके साथ साथ जिन लोगों की कोरोना के चलते पहले मृत्यु हो चुकी हो, उनका परिवार भी इस नए डेथ सर्टिफिकेट की मांग कर सकता है। उनकी मांग पर विचार करने के लिए हर जिले में एक कमेटी का गठन किया जाएगा। ये कमेटी आवेदन मिलने के 30 दिन के भीतर उस पर फैसला देगी। सुप्रीम कोर्ट ने दीपक कंसल और गौरव बंसल नाम के दो याचिकाकर्ताओं की अलग अलग याचिकाओं पर राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अथॉरिटी को कोरोना से हुई मौत के लिए न्यूनतम मुआवजा तय करने के लिए कहा था। 30 जून को दिए इसी फैसले में कोर्ट ने सरकार से डेथ सर्टिफिकेट में मौत की वजह कोरोना लिखे जाने की व्यवस्था बताने की बात कही। इस दिशा में काम न होने के लिए कोर्ट इससे पहले नाराजगी भी जता चुका है। अब केंद्र ने हलफनामा दायर कर बताया है कि मृत्यु प्रमाण पत्र के बारे में दिशा निर्देश जारी किए जाएं। भाजपा के उत्तराखंड प्रभारी और राज्यसभा सदस्य दुष्यंत कुमार गौतम की तबीयत बिगड़ चुकी है। उन्हें पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ होने वाले संवाद कार्यक्रम को छोड़ना पड़ा। वह शनिवार को लोहाघाट में भाजपा के संवाद कार्यक्रम में शामिल नहीं हो सके। भाजपा जिला मीडिया प्रभारी मोहन अधिकारी ने बताया है कि नोएडा से पहुंचे हेलीकॉप्टर से वह दिल्ली रवाना हो गए। पार्टी के प्रदेश प्रभारी गौतम ने शुक्रवार को चंपावत विधानसभा क्षेत्र के कार्यकर्ताओं से संवाद कार्यक्रम में हिस्सा लिया था। हालांकि कार्यक्रम से पहले ही उनकी तबीयत बिगड़ गई थी। कार्यक्रम के बाद उनका स्वास्थ्य और बिगड़ गया। सीएमओ डॉक्टर आरपी खंडूरी ने बताया है कि जिला अस्पताल के फिजिशियन डॉक्टर माधव बहादुर के नेतृत्व में गए चिकित्सा दल ने शुक्रवार और शनिवार सुबह सर्किट हाउस में उनकी जांच की। मधुमेह से पीड़ित चौसठ वर्षीय दुष्यंत कुमार गौतम हृदय रोग से भी ग्रसित हैं। सीएमओ ने बताया है कि इलाज के बाद उनकी तबीयत में सुधार हुआ, लेकिन उन्हें आराम करने की सलाह दी गई। इसके बाद प्रभारी गौतम आगे के कार्यक्रम छोड़ दिल्ली रवाना हो गए। तो यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा प्रदेश के दौरे पर हैं। आज से वे रायबरेली के दो दिवसीय दौरे पर रहेंगी। विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की नैया पार लगाने की जिम्मेदारी पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी के कंधों पर है। आपको बताते चलें, चुनाव को लेकर प्रियंका लगातार यूपी का दौरा कर रही हैं। कांग्रेस की उत्तर प्रदेश प्रभारी प्रियंका अपने इस दौरान चुनावी रणनीति, संगठन की स्थिति, संभावित उम्मीदवारों के नामों और कई अन्य मुद्दों पर वरिष्ठ नेताओं के साथ चर्चा करेंगी। बताते चले कि उत्तर प्रदेश में अगले साल फरवरी मार्च में विधानसभा चुनाव होना है। सुबह 11 से ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट तक जिला कांग्रेस कमेटी, ब्लॉक अध्यक्ष, न्याय पंचायत अध्यक्ष, नगर अध्यक्ष साथ बैठक करेंगी। सुबह ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से बारह बजकर पंद्रह मिनट तक शहर कांग्रेस कमेटी वार्ड अध्यक्ष साथ बैठक करेंगे। दोपहर बारह बजकर बारह पंद्रह तक आपको बता चले फ्रंटल विभाग प्रकोष्ठ के अध्यक्ष साथ बैठक, फिर उसके बाद दोपहर बारह पैंतालीस से एक पंद्रह तक पीसीसी सदस्यों के साथ बैठक होगी। रात आठ से साढ़े नौ तक सामाजिक संगठनों और बैठक इसमें होगी। उद्योग, JCB, Rotary club, IMA, Raebareli club और केमिस्ट एसोसिएशन के प्रतिनिधि रहेंगे। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया अपनी पहली दो टू प्लस टू मीटिंग में चीन पर भी जमकर बरसे हैं। हालाँकि मीटिंग के बाद दोनों देशों के रक्षा और विदेश मंत्रियों ने चीन का नाम तो नहीं लिया, लेकिन इशारों इशारों में सब कुछ बयां कर दिया। मीडिया को संबोधित करते हुए देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा है कि टू प्लस टू वार्ता भारत और ऑस्ट्रेलिया की समग्र रणनीति साझेदारी को दर्शाती है। दोनों देशों के बीच जो स्वतंत्र, मुक्त, समेकित और समृद्धशाली इंडो पैसिफिक क्षेत्र की साझा दृष्टि पर आधारित है, दो लोकतंत्रों भारत और ऑस्ट्रेलिया के रूप में पूरे क्षेत्र की शांति और समृद्धि में हमारे समान हित है। ऑस्ट्रेलिया के रक्षा मंत्री पीटर डटन ने भी कहा है कि दोनों देश बिना रोक टोक के व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय नियमों पर, कायदों पर कायम रहना और सतत आर्थिक विकास सुनिश्चित करने की बेहद आवश्यकता। आपको बताते चले कि दक्षिण चीन सागर में चीन दूसरे देशों के आवागमन और व्यापार को लेकर हमेशा से परेशानियां खड़ा करता आया है। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का भी वो पालन नहीं करता। ऐसे में भारत और ऑस्ट्रेलिया का ये बयान काफी अहम।